दोस्तों आज एक फिर से एक ऐसे इंटरनाशनल ब्रांड के बारे में बात कने जा रहा हूँ जो कि रिनॉल्ड कमणी के तरही इस कमणी की उपर भी बम फेक कर कमणी को पूरी तरह से बरबात कर दिये गये था और काफी संगर सो महनत करने के बाद आज ये कमनी एक नहीं बलकि 11 से जादा इंटरनाशनल बिजनस को कर रही है मैं आपसे बात कर रहा हूँ जैपनीस मल्टीनास करमनी हिटाची के बारे में जिसके होम एप्लाइंस, प्रोजक्टर, एर कंडिसर और स्कलेटर जैसे पुरारट पूरे दुनिया वर में प्रसीड है और साथ आप भी हिटाची के नाम से काफी वाकिव होगी तो चलिए आईए जानते हैं दोस्तो हिटाची की सक्सिस स्टोरी के बारे में दोस्तो कानी शुरू होती है जम नेमेई ओडिरा का जम 15 जनवरी 1874 को जपान के कैपिटल टोक्यो से 100 किलोमेटर के दूरी पे गवा था और उन्होंने अपनी गराजियोशन एज एलक्ट्रिक इंजिनियर टोक्यो इंपेरियल यूनियर्सिटी से कमलीट किया और इस्टेडी कमलीट होने के बार वो नौकरी करने के लिए एक माइनिंग कमनी के पावर प्लाण में एज एंजिनियर काम करने लगे फिर वहां से उन्होंने ऐसे बहुत सारे माइनिंग कमनी में काम किया लेकिन वो कुछ बढ़ा और अपना करना चाहते थे लेकिन कोई रास्ता ना होनी के वज़े से उन्होंने फिर से 1906 में एक कुहरा माइनिंग कमनी में हैसे इंजिनियर के तौर पे काम करने लगे और वहां पर वो इलक्रिक सीटी को मίνटेन किया करते थे और Electric City को Stable Form में Supply किया करते थें लेकिन फिर भी Odera ये सब काम अपने दिल से नहीं किया करते थें क्योंकि उन्हें कुछ नया करने की चाहती और Odera जहां पे काम किया करते थें वो एक Mining कमनी थी मलब कि जमीन को कोट कर किसी भी टैप के पावर को निकालना इस प्रोसेस को Mining बोलते हैं और इसी वज़े से Odera ने ये अवज़र किया कि छोटे-छोटे चीजों को भी निकालने के लिए जमीन को होने पड़ते थें जोकि ये काम काफी मुश्किल साबित होती थी जिस वज़े से इनी सबी चीजों को आवज़र करके वो अपने कपने के तीन-चार मेंबर को साथ लेखर मलब की जहां वो काम किया करते दे वहां के तीन-चार लोगों को साथ वो एक प्रोजेक्ट पे काम करने लगे और Odera ने पांच होर्स पावर का एक एलेक्ट्रिक मोटर को मैनुफेक्ट्र किया और हिस्ट्री के साथ से Odera का पांच होर्स पावर एलेक्ट्रिक मोटर सभी माइनिक कमनी के लिए एक बहुत बढ़ा डेलोप्मेंट का खार्ण था क्योंकि Odera का मैनुफेक्ट्र किया वा एलेक्ट्रिक मोटर सभी कमनी के लिए कफी यूसफुल था और उसकी मदद से सभी मायनी कमनियों के लाकों पैसे बस सकते थे जिस वज़े से ओडिरा को यह हैसास हुआ कि अब वो खुद की कमनी खोल सकते हैं जिस वज़े से उन्होंने 1910 में जैपनिस लोगों सिस्टम को य कितरत्य से इंदर कफी अच्छे चलने लगी तो उन्होंने यह देखते वũे चाहां वो काम क्या करते थे को छोड़ दिय और अपनी कमनी हिटाची को 1920 में एक इंडिपेंडनेंट कमनी बना दिये मलब कि अब उन्हें जो भी करना था उन्हें हिटाची के लिए और हिटाची के मदद से करना था और वो अपने कमनी को शुरुआती दिनों सही काफी अच्छे से चलाते थे और समय के साथ साथ उनकी कमनी काफी अच्छी खासी गुरू होती जारी थी और यहां तक ही बहुत देश सारे साहर में उनके कमनी की फैक्टरी भी सेटब हो गई और जब उनकी कमनी काफी अच्छी खासी चल ले थी तो उसी समय वोल्ड वार शुरू हो गई थी जिस वज़े से अमरिका जापान की उपर हावी हो गई जिस वज़े से अमरिकान आर्मी उनके देश को बरबात करना शुरू कर दी और क्योंकि हिटाची अपने देश में काफी फेमस कमनी थी इसलिए अमरिकान आर्मी ने हिटाची के फैक्टरी को बरबात कर देने का थैसला लिया introduces बंपटक के कमनी को पूरी तरह से बरबात कर देने अ गया और यहां तक ही ओडिरा को उनके हाथ से उनकी कमनी भी चिल लिया गया और अग ओडिरा की लाइफ उनकी कमनी फैक्टरी सब कुछ बूरी तरह से नस्ठोपेटी और लेकिन फिर भी ओडीरा ने हार नहीं माना और बस कैसे ना कैसे करके अमरीका को मनवा लिया और उन्हों अमरीका के तरफ से सिफ 19 मैनुफेक्टिम प्लांट सेटप कने का मौका मिला और उन्होंने अलग-अलग जगर अपने प्लांट को सेटप किया लेकिन कमनी की भी थी जिसमें कि वांट कोरिया और नौत कोरिया के भी सुर्व हो जाती जिसाब का टेंशन लिक्defined युर्ट ciao करना सुरू कर दिये हैं और जपान के साथ साथ उन्होंने अपने कमनी हिटाची को 1956 में अमरिका में भी स्टैबलिस कियें और 1982 में हिटाची को यूरूप में भी स्टैबलिस किया गया और ऐसे धीरे-धीर हिटाची हर एक देश में स्टैबलिस होती गई और कमनी के फुरोध के वज़े से तोसीबा जैसे बड़े बड़े कमनी भी Hitachi के साथ पार्टनर्सिप कर ली और आज Hitachi LG, Asus, Samsung जैसे बड़े बड़े कमनी में से एक है और इसे के साथ अगर आपको जानना है कि एमरीका और जपान के भी इस कैसी समन रही है तो आप इस आइकार्ट पर टच करके पहले वीडियो को टच करके देख सकते हैं या तो वो वीडियो और रेड़ी आपके स्क्रीम पर दिख रही है आप यहाँ से टच करके देख सकते हैं